नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल कि आखिर बरसात के मौसम में अब मशीन में अंडे डालने के बाद क्या निकल पाएंगे देसी मुर्गियों के चूजे? हाँ दोस्तों, यह फिलहाल का है सबसे बड़ा सवाल कि आखिर बरसात के मौसम में अब इनक्यूबेटर मशीन में अगर देसी मुर्गियों के अंडे डालेंगे तो क्या निकल पाएंगे मुर्गियों के चूजे? यह सवाल आपके मन का है, यह सवाल मेरे मन का है। आज भारतवर्ष का हर सामान्य मुर्गी पालक भाई यहाँ पर पूछ रहा है कि आखिर बरसात के मौसम में मशीन के अंदर अंडे डालने के बाद क्या निकल पाएंगे मुर्गियों के चूजे? इस सवाल का सटीक जवाब जानने के लिए अब यह वीडियो शुरुआत से लेकर यहां पर अंत तक देख लीजिए। यह वीडियो अंत तक देखते हुए यदि आपको पसंद आ जाए तो जरूर इस वीडियो को यहां पर एक लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए जरूर इस वीडियो को यहां पर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए इस वीडियो की लिंक को जरूर यहां पर एक बार शेयर कर दीजिए। रहा होगा यदि आपका सब्सक्राइब करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों को तो मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों को मैं अपना ही मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यहां पर मानते हो तो जरूर यहां पर चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहां पर समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल कि आखिर बरसात के मौसम में मशीन के अंदर अंडे डालने के बाद क्या निकल पाएंगे मुर्गियों के चूजे? यह जो सवाल है दोस्तों, इसका लेते हैं अब यहां पर सटीक जवाब। तो देखिए दोस्तों, हम सभी को क्या पता है कि जब हम मुर्गियों के नीचे अंडे रखते हैं बरसात के मौसम में, तो बरसात के मौसम में मुर्गियों के नीचे अंडे रखने के बाद चूजे तो नहीं निकल पाते हैं। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों आपके मन में एक सवाल पनपा था कि अगर बरसात के मौसम में मुर्गियों के नीचे अंडे रखने के बाद सही तरीके से चूजे निकल नहीं पाते हैं, तो फिर एक सवाल उत्पन्न होता है सर जी कि मशीन के अंदर यदि बरसात के मौसम में अंडे डाले जाए तो क्या मशीन के अंदर चूजे तैयार हो पाएंगे? यह बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। बरसात के मौसम में मुर्गियों के नीचे अंडे रखने के बाद चूजे क्यों कम निकलते हैं या फिर नहीं निकलते हैं, और मशीन के अंदर डालने के बाद क्या होता है? इन सवालों के लेते हैं दोस्तों यहां पर सटीक जवाब। दोस्तों मैं इन सवालों के जवाब आपको दूंगा, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए खुश खबर है कि हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से एक नया व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया है। अगर आप इस व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो मुफ्त में जुड़, जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, आइए और उस लिंक को टच कर दीजिए और हमारे साथ मुफ्त में जुड़ जाइए। और साथ ही साथ में आपके लिए और एक खुशखबर है दोस्तों, इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से हमने ऑनलाइन ट्रेनिंग शुरू कर दी है, जहां पर उत्पादन से लेके बिक्री तक, जहां पर प्रोडक्शन से लेके मार्केटिंग तक आपको पूरा सपोर्ट किया जाएगा, जहां पर फीड का खर्चा घटाने के लिए पूरा सपोर्ट होगा, जहां पर मुर्गियों पर और चूजों पर बीमारी ना आए इसलिए समय समय पर टीकाकरण कब और किस प्रकार से करना है इसकी जानकारी, साथ ही साथ में मुर्गी और चूजों पर यदि बीमारी आ जाए तो तात्काल कौन सा इलाज करना है इसकी जानकारी, और आपके पास यदि हैचरी हो तो हैचरी के माध्यम से किस प्रकार से चूजे निकाले जाए और चूजों को किस प्रकार से ब्रूडिंग करके बड़ा बनाया जाए, इसकी पूरी सटीक जानकारी जानकारी आपको दी जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों हमारे पास तैयार होने वाली, यानी आपके पास तैयार होने वाली देसी मुर्गी, देसी मुर्गा, देसी अंडा, देसी चूजा, इसकी मार्केटिंग के लिए भी आपको सपोर्ट किया जाएगा। तो ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों अगर आपको उत्पादन से लेके बिक्री तक, यानी कि प्रोडक्शन से लेके मार्केटिंग तक पूरा सपोर्ट चाहिए तो आप आज ही हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए दोस्तों आपको संपर्क करना है चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर, जहां पर कॉल करने के साथ मैं फ़ोन उठाऊंगा, आपको समझाऊंगा, विस्तार से वहां पर बताऊंगा।
उसके बाद दोस्तों आपको व्हाट्सअप नंबर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आपका पूरा नाम, पूरा पता, छः अंकों का पिन कोड भिजवाना है। इतनी जानकारी हम तक पहुंचने के बाद दोस्तों मैं मेरा फ़ोन पे गूगल पे नंबर आपको व्हाट्सएप पर भेजूंगा, जो है बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार सौ साठ eight two six five zero double eight four six zero. सिर्फ इस नंबर पर आपको पाँच सौ रुपये भेजने हैं दोस्तों और स्क्रीनशॉट भिजवाना है। एक बार आपने स्क्रीनशॉट भिजवाए तो पाँच सौ रुपये के केवल मासिक शुल्क पर दोस्तों उत्पादन से लेकर बिक्री तक आपको ऐसा सपोर्ट होगा जिससे इस देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय के माध्यम से आपको लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से कोई वंचित नहीं कर पाएगा। तो देखिए दोस्तों, अगर आपको जुड़ना है, सही मात्रा में कमाना है लाखों का मुनाफा, तो हमारे साथ जुड़ जाइए। अब देखिए दोस्तों, आपके मन का सबसे बड़ा सवाल क्या है कि हम देसी मुर्गियों के नीचे जो अंडे रखते हैं तो बरसात के मौसम में अंडों में से चूज़े नहीं निकलते हैं, क्या फिर मशीन में भी बरसात के मौसम में अंडे रखे जाए तो क्या बरसात के मौसम में मशीन से निकलते हैं मुर्गियों के चूजे? इस सवाल का लेते हैं जवाब। सबसे महत्वपूर्ण पहली बात, क्या यह बात सच है कि बरसात के मौसम में मुर्गियों के नीचे अंडे रखने के बाद चूज़ों की मात्रा एक तो कम आती है, नहीं तो चूज़े नहीं निकल पाते हैं? यह बात दोस्तों सच है। क्यों है? तो देखिए दोस्तों, जब हम मुर्गी को अंडों पर बिठाते यानी कि मुर्गी के नीचे जब अंडे रखते हैं, उसी दौरान यदि बहुत ज़्यादा बरसात शुरू हो गई या बहुत ज़्यादा पैमाने पर वहाँ पर बिजली कड़कने की संभावना हो गई तो मुर्गियों को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। जैसे कि बहुत ज़्यादा बरसात हो तो ह्यूमिडिटी लेवल बढ़ जाती है। ह्यूमिडिटी लेवल में मुर्गी को घुटन महसूस होती है, जिसकी वजह से मुर्गी सही मात्रा में सही तरीके से अंडों को वहां पर रोटेट नहीं कर पाती है। इससे मुर्गी का कंसंट्रेशन भंग होता है और उसकी वजह से हमें चूज़ों की प्राप्ति में तकलीफ होती है। दूसरी वजह दोस्तों, मुर्गी के नीचे अंडे रखने के बाद यदि बहुत बड़े पैमाने पर बिजली कड़कने की घटनाएं होती है तो मुर्गी वहां पर डर जाती है, सहम जाती है, जिसकी वजह से उसको लगता है कि उसकी जान भी खतरे में आ सकती है और इसी की वजह से उसका पूरा कंसंट्रेशन खत्म हो जाता है, जिसकी वजह से मुर्गी एकाग्र होकर अंडों को रोटेट कर नहीं पाती है, जिसकी वजह से बरसात के मौसम में अमूमन आपको मिलने वाला अंडों में से चूज़ों का रिजल्ट यहाँ पर कम हो जाता है। फिर यह दिक्कत तो मशीन में भी आ सकती है, लेकिन मशीन में यह दिक्कत इसलिए नहीं आती है कि मशीन यहाँ पर जो है दोस्तों उसमें जान नहीं होती है। जान निकालने की ताकत है लेकिन जान नहीं। जैसे कि बहुत ज़्यादा बरसात है, ह्यूमिडिटी बढ़ जाए तो मशीन तो यहाँ पर बेजान है, तो इससे क्या है कि ह्यूमिडिटी बढ़ने से कम होने से कुछ फ़र्क नहीं, क्योंकि बाहरी वातावरण का मशीन के अंदर कोई फ़र्क नहीं होता है, क्योंकि अपने आप टेम्परेचर कंट्रोल है, फॉगर वगैरह है, इसलिए ह्यूमिडिटी मेंटेन, इसलिए बाहरी वातावरण से इसे कुछ भी लेना देना नहीं है।
दूसरी बात दोस्तों, बिजली कड़कने की घटनाओं का असर मशीन के अंदर के अंडों को नहीं होता है, क्योंकि मशीन का काम यहाँ पर निरंतरता से जारी रहता है। मुर्गियाँ क्यों नहीं वहाँ पर रोटेट कर पाती है? वो डर जाती है, सहम जाती है, घबराती है, लेकिन मशीन तो बेजान है, उसका घबराने का कुछ सवाल ही नहीं होता। इसलिए दोस्तों, बिजली कड़कने की घटनाओं में भी मुर्गियों के अंडों से चूजे निकलने की जो बात है उसमें मशीन के अंदर डालने से कोई तकलीफ हो नहीं पाती। इसलिए दोस्तों, आपके मन का जो सवाल था कि बरसात के मौसम में मशीन के अंदर अगर मुर्गियों के अंडे डाले तो क्या मुर्गियों के चूजे सही मात्रा में निकल पाएंगे, तो मुर्गियों के नीचे अंडे रखोगे तो रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। लेकिन मशीन एक मशीन है, वो बेजान है, इसलिए मशीन के अंदर बरसात के नहीं तो 12 माह अंडे डालोगे तो आपको 100% चूजे प्राप्त हो जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यानी कि आप बरसात के मौसम में मशीन के अंदर अंडे डालकर चूज़ों की प्राप्ति कर सकते हो। अब कोई कहता है सर हमें बढ़िया से बढ़िया मशीन दिला दीजिए, तो भारतवर्ष में कहीं भी आप रहते हो तो सबसे बेहतरीन सबसे सस्ती मशीन हमारे पास है दोस्तों, जो आपको वहां पर आपके शहर में मिल जाएगी। इसके लिए आपको संपर्क करना है 84 21 82 62 62 पर, यानी कि मेरे साथ। मैं आपको मशीन से फ़ोटो वगैरह भेजूंगा, उसके बाद वीडियोस भेजूंगा, आपको पसंद आया तो आप बुकिंग कर सकते हो, आपको आपके शहर में मशीन कुरियर के द्वारा मिल जाएगी। फिर मशीन की क्या कीमत है, कितने अंडों की है, सभी बातें आप संपर्क कीजिए 84 21 82 62 62 पर। अब दूसरी बात दोस्तों, ये छोटी-छोटी जानकारी जो होती है बहुत महत्वपूर्ण होती है और ये जानकारी मैं मेरे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम में सिखाता हूँ। और इसकी वजह से क्या होता है दोस्तों कि ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम में जो जानकारी दी जाती है उसकी वजह से मेरा मुर्गी पालक भाई आज मेरे साथ जुड़कर मेरे, मेरे मार्गदर्शन में लाखों का मुनाफा प्राप्त कर रहा है। फिर आपको भी यदि लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है तो आज ही आप हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम में जुड़ सकते हैं। इसके लिए संपर्क कीजिए 84 21 82 62 62 पर। तो यहाँ पर कॉल कीजिए, मेरे साथ बातचीत हो जाएंगी, मैं विस्तार से आपको एक बार समझाऊंगा। उसके बाद आपको व्हाट्सअप नंबर 84 21 82 62 62 पर आपको आपका पूरा नाम, पूरा पता, 6 अंकों का पिन कोड भिजवाना है। इतना भेजने, भेजने के साथ ही दोस्तों मैं मेरा फ़ोन पे गूगल पे नंबर बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार सौ साठ भेजूंगा, यानी कि eight two six five zero double eight four six zero. फिर उस पर आपको 500 रुपये भेजकर स्क्रीनशॉट भिजवाना है। इसका मतलब क्या है दोस्तों, समझ लीजिए कि आपको सिर्फ 500 रुपये मासिक शुल्क पर ऐसा नॉलेज दिया जाने वाला है, ऐसा मार्गदर्शन किया जाने वाला है कि जिस माध्यम से देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में अभी आपको आने वाले समय में हमारे मार्गदर्शन के जरिए कोई भी लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से वंचित नहीं कर पाएगा।
अगर आपको भी आपका नसीब बदलना है तो कृपया संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। और साथ ही साथ में दोस्तों, हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया है। अगर आपको इस व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना है तो तुरंत जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, आइए टच कर दीजिए और हमारे साथ मुफ्त में जुड़ जाइए। तो दोस्तों, आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा ज़रा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। कोई सवालात हो गए तो आप पूछ सकते हैं, आने वाली वीडियो के माध्यम से ज़रूर सोल्यूशन दूंगा। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए ज़रूर लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि दोस्तों, आप सभी को तो मैंने अपना माना है, आखिरी सांस तक अपना ही मानता रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों, ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूँगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से फिर एक बार बहुत बहुत आभार।